नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है Redmi 9 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में Notification Ringtone kaise change कर सकते हैं या फिर अपने पसंद की ringtone kaise लगा सकते हैं Notification Ringtone में। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो अब आपको क्या करना है, सेटिंग पे जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद ऐसे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आप नोटिफिकेशन पे क्लिक करेंगे। और इसके बाद अगर आपने अपने मेमोरी कार्ड में या फिर अपने फ़ोन में कोई गाना डाउनलोड कर रखा है, अपनी पसंद का लगाना है, तो चूज़ लोकल ringtone पे आपको क्लिक करना है और आपके सामने ये तीन ऑप्शन खुल जाएंगे। आप इनमें से चूज़ कर सकते हैं जिसमें आपका गाना है। तो मैं, मैं फाइल मैनेजर पे क्लिक कर दूंगी। तो यहाँ पे आपके मेमोरी कार्ड में या फिर आपके फ़ोन में डाउनलोडेड गाने जो होंगे वो सारे यहाँ पे शो हो जाएंगे। तो अभी मेरे फ़ोन में कुछ भी नहीं है तो इस वजह से यहाँ पे शो नहीं हो रहा, एम्प्टी दिखा रहा है। शो करेगा तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देंगे तो आपका ringtone यहाँ पे सेट हो जाएगा लोकल वाला। इसके बाद आप बैक कर देंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको कैटेगरी मिल जाएगी कि ये रोमांटिक चाहिए, हनुमान चालीसा वगैरह चाहिए या फिर कोई सा भी लव वगैरह वाला कोई सा भी ringtone आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। ऐसे स्क्रॉल डाउन करेंगे काफ़ी सारी कैटेगरीज आ जाएंगी। तो यहाँ से मैं आपको एक करके दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैं इस पे क्लिक करूँगी। तो ऐसे आप बजा लेंगे इस पे क्लिक करके। और अगर आपको सेट करना है इसके लिए आप इस बेल पे क्लिक करेंगे, इस पे घंटी वाले भी निशान पे क्लिक करना है आपको और नोटिफिकेशन वाले पे क्लिक करना है या टेक्स्ट मैसेज वाले पे क्लिक करना है। नोटिफिकेशन वो होते हैं जो आपके एप्लीकेशन वगैरह की तरफ से नोटिफिकेशन आते रहते हैं आपको, वो होता है। और टेक्स्ट मैसेज वो होता है, आप जानते ही हैं टेक्स्ट मैसेज क्या होता है। तो मैं नोटिफिकेशन पे क्लिक करूँगी और डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गई है, यहाँ पे अप्लाई हो गया सक्सेसफुली। और इसके बाद मैं बैक कर दूंगी और जब भी आपका आएगा या नोटिफिकेशन तो आपको वो टोन सुनाई देगी। तो इस टाइप से आप Notification Ringtone की सेटिंग कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई दिक्कत आती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।